हलो दोस्तों कैसे हो स्वागत आप सभी का हमारा इसकी लेक्ट्रिक वर्ल चनल में तो दोस्तों जैसे आपने थमनेल में देखा कि इस तरह का हमने एक यूवी डेबलु टेस्टर बनाया था तो दोस्तों आज हम आपको ये यूवी डेबलु टेस्टर बनाना चिकाएंगे त और जो भाई UVW tester बनाना जानते हैं तो वीडियो को skip कर सकते हैं और आप दोस्तों को वीडियो अच्छा लगा है तो मुझे टोमेंट करके जुरूर बताईएगा कि आपको वीडियो में क्या क्या चीजी अच्छे लगी और क्या क्या समझ में आया क्या नहीं आया तो दोस्तो यह भी लेंगे तो मैं आपको बताऊंगा हमें यह कैसे बनाया दोस्तों यह देखिए जो यह वाली LED है यह वाली है और जो नीचे वाली LED है यह वाली है ठीक है दोस्तों और यह वाली और यह वाली यह दोनों है और यह और यह यह दोनों है ठीक है दोस्तों तो अभी हमें कर भी लगा सकते हैं इसमें दो वाट से लेके आप पांच वाट तक यूज कर सकते हैं वो आपके लिए अच्छा रहेगा जितनी वाट ज्यादा की होंगी एक दो तीन तीन इसमें लगेंगी और कनेक्शन की अगर मैं बात करूं तो आपको देखना होगा सबसे पहले हम दो दो प्लेली लेंगे उनका सेट बनायेंगी ऐसे साट आपको ऐसे बनाना है एक का negative ऐक पो drink पडिशा इसको जोड़ देना है दूसरी साड्य का negative पोईटीव पड़ना है इस साड़ का भी negative पोईटीव तो इसका भी ऐसे करना है और जो हमारा इण दोनों का जैसे दो सीरत होते ह और एक सिरे इसका एक सिरे इसका आपको मिला देना यह ध्यान रखना को अगर आप इसका राइट वाला सिरे मिला रहे हैं यहां पर तो आपको इसका भी राइट का मिलाना पड़ेगा अगर इसका भी राइट का ही मिलाना पड़ेगा तो चलिए दोस्तों एक छोटा सा एक्स negative और positive points कुन सा होता है तो मैं उने सभी को पहले बतादेता हूं जो हमारी लैग बढ़ी होती है वो positive होता है वो नेगटीव होता ठीक है आपको समझ आ गया बढ़े वाली लैग होती वह स्बसे पहले इसका इसका नेगेटिव और इसका हम पॉजिटिव पखड़ेंगे ठीक है तो हम इसे ऐसे जोड़ देंगे आप देखेंगे कि इसका ये नेगेटिव है और इसका ये पॉजिटिव है तो इसे हम यहां से जोड़ देते हैं आपको मैं जोड के दिखा देता हूँ थोड़ा वीडियो पोज करता हूँ और आयरेंस से लगा लेता हूँ या फिर वीडियो में आप बने रहे वीडियो पूरा देखिए ताकि आपको पता चले तो दोस्तों हमने ये ऐसे इसके सेट बना ली है ठीक है ये हमने नेगटिव पोईटिव इनका जोड दिया है ये देखिए ये हमने तीन सेट बनाए है और अभी हम इनके तीनों के एक एक पॉइंट शोट कर देंगे ठीक है तो वो देखेगा आप हम कैसे करते हैं तो हम ऐसे इसके एक एक प्वाइंट शोट कर देते हैं, बचेंगे हमारा, तो एक एक प्वाइंट उसमें हमें को रजिस्टेंस लगानी है, वह हम शोट कर लेते हैं, देखिए अगर कैसे करेंगे, तो इसे हम चोड़ा कर लेते हैं, यहां से इनकी टांगे, तैन के, हां टैन के, तो द इसे यहां पर, अब हम तीनों को जोड़ दें, एक वायर लेंगे, और इसे जोड़ेंगे अभी, इसे मैं इसे लपीट देता हूँ, ताकि यह खुले ना, मैं इन पॉइंटों को जोड़ देता हूँ, यह सभी जोड़े हैं, तो दोस्तों वीडियो को शेयर भी है किया करें, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जो कि मैं जो भी वीडियो डालूं, उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुचता रहे, ठीक है दोस्तों, यह हमारा हो चुका है, आप इसे PCB पे अच्छे तरीके से भी बना सकते हैं, ठीक है, तो यह मैंने सिर्फ आपको एक प्रोजेक्ट के रिकार्डिंग मैंने आपको बना के दिखाया है, तो इसे हम यहां से काट देंगे, यह हमने काट दिया, और जो हमारा है दोस्तों यह वाले सिरे बचे हैं, और जो हमारे यह तीन पाइंट बचे यहां पर हम रिजिस्टन्स कनेक्ट कर लेते हैं, देवार रिजिस्टन्स दे, दोस्तों आपको मैंने बोला था कि 12K भी लगा सकते हैं, इसमें 10K भी लगा सकते हैं, तो मेरे पास 12K मुझे यहां पर मार्किट में अवलेबल नहीं हो पाई 2W में, तो मेरे पास यह 10K की रिजिस्टन्स थी, आप देखेंगे, कलर कोड दिखा देता हूं, यह कलर कोड है, ठीक है, यह है, ब्राउन, ब्लैक, ओरंज, ब्राउन, ब्लैक, ओरंज, और यह वाला भी, ब्राउन, ब्लैक, ओरंज, तो इसे हम लगा लेते हैं, सबस हमारी जो UVW पर जाएंगी तो सीधी आपको इनको PCB में इंसर्ट करना है और PCB को कमांड दे देनी है तो अगर आपकी 6-6 LED गलो करती है तो समझे कि आपका PCB अगर 6-6 LED गलो नहीं करेंगी तो समझे आपका PCB में या IPM में एक फेस मिस है तो दोस्तों यह हमारा प्रोजेक्ट था एक छोटा सा तो वीडियो देखिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए थैंक्यू बाइबाइबाइबाइब जाहिन जावारा